सकते हैं काफी खूप सुरत सी यहां पर बाखली देखने को मिल ली है यहां पर पत्थरों के छवाई वाले मकान काफी खूप सुरत से लग रहे हैं और देखे एकदम क्या पैटन है इन पत्थरों का और यहां पर मक्के की खेती बहुत ज्यादा हो रही है और खेतों में खू एक फिल लेट हो रही है यानि के इविनिंग टाइम पर हो रही है तो अभी हम गूमने के लिए तो बड़े भैसा भी आ जा रहे हैं यहां गोमने के लिए तो उनको घुमा रहे हैं आज कल आसपास के जो भी गाउं है तो बने रहें ब्लॉक के एंड तक चलिए यहां पर एक दुकान है और भाई सब ले रहे हैं कुछ समान फिर उसके बार निकलते हैं आगी की तरब को चलिए फिलाल हम पहुंच चुके हैं कुछ चौन गाउं में और यहां पर दो कुछ चौन हैं कुछ चौन तल्ला है और एक कुछ चौन मल्ला है तो यहां पर हमारे कोई परिचीत हैं कोई मित्र हैं तो उनके घर पर हम आये थे तो आप देख सकते हैं काफी खूपसरज सी यह कीर पुराने घर से बने हैं और बिलकुल पुराने शैली में ही हारे मकान बने है है और यहांपर अमा की सकार क्या हमार फैखेज़ चाहा कि पर solchen त्र सबस्द करें यसलिए इस भॉस से घ्र ऐदि वतिया के एलिए आगन में तरह से रख दिया है तो जी यहां पर पत्थरों के छवाई वाले मकान काफी खूपरत से लग रहे हैं और देखें एकदम क्या पैटन है इन पत्थरों का एक के उपर एक लगा रखा है ताकि इसके अंदर पानी न घुजे तो बहुत सुन्दर से छवाई हो रहे हैं मकान की और पूरा घर बहुत ज्यादा हो रही है और खेतों में खोब सारे मक्ये लगे हुए हैं और इस तरफ से भी अच्छे खासी खेती यहां पर लोगों ने कर रखी है तो पलायन की मार तो हर गाउं जहेल रहा है लेकिन इस गाउं में भी थोड़ा बहुत लोग प्लायन हो चुके हैं बढ़ा है और यह हमारे मदन दर को और यह है उनकी गुडिया है लो है लो है नाम मतादे नाम बता दे उनकाने नाम क्राइब हैं लेड अच्छाए है जाने की बारी अगई है यहां से ज्यादा लेते हैं थेक चामा नमस्कार आवल पर कहीं है तामेल यह लेगी मदंदा से मिलके बहुत अच्छा लगा और यहां पर अब चलते हैं घर को हुआ है इंच्छा बूसर दीन पर यदाना इंचर थार खाल अब बाल को आव है आवल कहीं है आप दूसर दीन अब तूसर दीन पर आप है थे जाओ की बाल ना इने थे आउ कुछ आऊ-ब अखेंगे। झाल झाल वाल प्रली में खुट अजया मैं खुट आटोग आटोगो ख़िधिंग से विए को अश्यांने, मत्तोग आटो निवाओ खुट भागो थे अच्छों से मीलाड़ में को जोड़ेवा साथ पारा के आटोगे हो आटोगे है आटोगे झाल